मायावती ने तो आपको अपना भाई बोला था ना, तो अपनी अपनी बहन को ही क्यों छोड़ दिया?
अब भाई हमने हमने देखिए सच्चाई, अब सच्चाई बता दूं आपने, मैंने सच सच्चाई ये है कि मैंने धोखा करा कि ये सब गद्दार हैं, ये परिवार गद्दार है।
दिल्ली से वो भी वो, वो अपना भाई बनाया आपको उन्होंने।
पूर्वांचल के यादवों को वो इन्होंने रौंदा है कि जैसे दरी बिछाने वाला।
अच्छा, वो मायावती जी वाला क्या प्रकरण था, क्यों आपने उनको धोखा दिया?
अब मायावती जी का
जैसे आप कह रहे कि मैंने उनको धोखा दे दिया मायावती।
परिवार को आपने कहा ये पूरा परिवार धोखेबाज है।
बिल्कुल जी बिल्कुल सौ परसेंट
मायावती को मैंने धोखा दिया, इन्होंने मुझे धोखा दिया। योगी आदित्यनाथ जिनको जिनको आपने रुलाया है।
दो हज़ार सात का भी जिक्र आपने किया जब योगी आदित्यनाथ रोए और पूरा देश ने देखा था।
परिवार में। हाँ जी, शिवपाल जी को मैं अगर वो व्यक्ति कह दे कि भाई जान चाहिए तो मैं उसके लिए जान दे दूंगा।
कहते हैं दिल सीने में होता है, लेकिन सीने में दिल ना होकर एक व्यक्ति ही पूरा दिल का हो तो, और वो भी राजनीति में। सियासत के पहलवान मुलायम सिंह यादव जी ने माना जाता है, लेकिन आज एक और सियासत के पहलवान को हम आपको मिलवाएंगे। सियासत के पहलवान हमारे साथ होंगे और सियासत के इस पहलवान का थोड़ा सा हम तारुफ करवा देते हैं। चुनावी यात्रा पर हम लोग निकले हुए हैं, लेकिन जो सियासत के पहलवान हम आपको मिलवाने जा रहे हैं पूर्वांचल के बड़े चेहरे रहे, और जिस वक्त मायावती की सरकार खतरे में आई थी तब उस वक्त सबसे पहला बिगुल विधायक रहते हुए उन्हीं शख्स ने बजाया। इतना ही नहीं, जब याद होगा आपको कि संसद के भीतर योगी आदित्यनाथ रोए थे, भावुक हुए थे, तब उस प्रकरण के पीछे भी माना जाता है कि उनका हाथ था। तमाम पॉलिटिकल किस्से और दिलचस्प किस्से लेकर मैं और हमारे editor in chief Harish Aswal ji आज आप तक पहुंचे, लेकिन आपको मिलवाते हैं जिनका दिल सीने में नहीं, पूरा पूरा दिल इस वक्त हमारे साथ है, और ये हैं हमारे साथ जयप्रकाश यादव जी। पूर्वांचल के बड़े चेहरे रहे और सियासत के कई किस्से इनके पास हैं, और उन किस्सों में से हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले किस्से से। आ, सबसे पहले हरीश जी, हम इनसे जानते हैं कि आप तो पहलवान हैं, हम तो थोड़ी देर में ही आपके प्रति इतना आकर्षण हो गया, मन किया आपका इंटरव्यू ले लें। अब आप पहलवान होकर राजनीति में कैसे आ गए?
धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद। भाई सच्चाई तो ये है कि मैं कभी गांव का प्रधान भी नहीं था। मुझे तो मायावती जी लेके आई थी यहाँ, और यहाँ अत्याचार जुर्म इतने करते थे नेता
हम्म
कि नाजायज़ तरीके से किसी को बंद करा देना, किसी को छोड़वा देना, किसी को, उन्हीं की चलती थी। उस टाइम यहाँ पर मार माननीय मार्कंडेय चंद जी थे, हरशंकर तिवारी जी थे, इन दोनों लोगों की बहुत अच्छी चलती थी।
गरीब यहाँ परेशान था, असहाय लोग परेशान थे, और जहाँ तक कि गरीब क्या यादव भी खाट पर नहीं बैठ पाता था। उस टाइम में लड़के और हमारे से मार्कंडेय चंद जी हारे थे, पहलवान सिंह जी हारे थे, सपा तो तीसरे चौथे पे चली गई थी। उस टाइम रिकॉर्ड मतों से मुझे जनता ने जिताया और मैंने खूब दबा के अपने गरीबों को अपने पास बैठाया। पहले ये लोग पास भी नहीं बैठने देते थे छोटे लोगों को, चाहे वो नाई हुआ, धोबी हुआ, कुहार हुआ, कहार हुआ, चमार हुआ, कोई भी है।
तो मायावती ने तो आपको अपना भाई बोला था ना, तो अपनी अपनी बहन को ही क्यों छोड़ दिया?
अब भाई हमने हमने देखिए सच्चाई, अब सच्चाई बता दूं आपने, मैंने सच सच्चाई ये है कि मैंने धोखा करा और मैंने, हाँ भाई धोखा ही है।
दिल्ली से वो भी वो, वो अपना भाई बनाया आपको उन्होंने, धोखा करा।
जब पार्टी, जब नेताजी थे, मुलायम सिंह यादव जी थे, शिवपाल जी थे, अखिलेश जी थे, पता भी कर लें आप लोग, अखिलेश जी तो अब पढ़े रहे हैं, फूता कर लें, लेकिन मैंने बहुत दुखी होके मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये सब गद्दार हैं, ये परिवार गद्दार है और ये सब धोखा देने जानती है। पूर्वांचल के यादवों को वो इन्होंने रौंदा है कि जैसे दरी बिछाने वाला, कि भाई यहाँ पर बाबू साहब आके बैठ जाएंगे, पंडित जी आके बैठ जाएंगे, और लोगों का उत्पीड़न। ये पचासी का नारा लगा रहे हैं। मुझे बता दें कि ब्राह्मण हमें जाति से कोई जाति बुरी नहीं है, व्यक्ति बुरा होता है। लेकिन मुझे ये नहीं है कि भाई पंडित जी से एलर्जी है या राजपूत से ये है, लेकिन यही लोग वो का नारा है पचासी। कहाँ है पचासी, बता दें ये जरा।
अच्छा, वो मायावती जी वाला क्या प्रकरण था, क्यों आपने उनको धोखा दिया?
अब मायावती जी का
जैसे आप कह रहे हैं कि मैंने उनको धोखा दे दिया मायावती।
नहीं धोखा, मैं ये बता रहा हूँ, सच है ये बता रहा हूँ, धोखा तो नहीं, मेरा मन ही इसलिए नहीं करा, भाई बना के ले आई। बाद में वो जब थोड़ा सा मुझे समझ में ये नहीं आई, इसलिए चलो भाई, और इसी में नेता मैं छोड़ भी रहा था राजनीति, क्योंकि उसका जो बोलने का स्टाइल या बैठने का स्टाइल या जो रेट ये करने का स्टाइल, वो मुझे समझ में नहीं आई, सच्चाई है ये। इसीलिए मैं उसको धोखा ही अपने आप को ही हम ये करें, उनको क्या कोस है। मैं भाई बना तो उसी के पार्टी से था, उसमें ना नेताजी का, ना अखिलेश का, ना शिवपाल जी किसी का योगदान नहीं था। योगदान था तो मायावती जी का था कि दिल्ली से ले आई मुझे।
हम्म
बहुत कम लोगों में ये योग्यता होती है कि अपने आप को मानना कि मैंने धोखा दिया।
जी, इन्होंने मुझे धोखा दे दिया।
वही मैं उसी पर आ रहा था।
जी जी जी,
तो आपको इसी जन्म में दोनों चीज़ें मिल गई,
बिल्कुल जी बिल्कुल, मिल गई, मिल गई, धोखा मिल गया,
आपने धोखा दिया और धोखा भी मिल गया। इस परिवार को आपने कहा ये पूरा परिवार धोखेबाज है।
बिल्कुल जी बिल्कुल, सौ परसेंट।
एक शिवपाल जी के लिए मैं
आज आज आपने कहा मायावती धोखेबाज, मायावती को मैंने धोखा दिया, इन्होंने मुझे धोखा दिया।
बिल्कुल बिल्कुल
योगी आदित्यनाथ जिनको जिनको आपने रुलाया,
जी नहीं, मैंने नहीं रुलाया, उनका कर्म रुलाया उनको। जोगी जी को डेली हिंदू मुस्लिम करना, मैंने ऐसा नहीं है सर कि भाई डेली हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, अगर भैंस का एक सींग भी टूट गई ना तो वहाँ भी पहुँच जाना। पंद्रह साल से आप देखे होंगे कोई दंगा नहीं, पता कर लें अभी लगे पंद्रह सोलह साल से कोई धरना नहीं, कोई प्रदर्शन नहीं, कोई लेना नहीं, कोई देना नहीं। मैं देखो गलत काम का विरोध करता हूँ। उस टाइम जोगी जी गलत कर रहे थे तो जोगी जी का मैं विरोध करा।
आज कैसे कर रहे हैं?
आज तो हमारी बातचीत नहीं है तो अब हम क्या बता सकते हैं।
नहीं, कर्म तो दिखते हैं ना, कर्म बातचीत से नहीं, कर्म तो दिखते हैं। प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं,
कर्म तो देखो ऐसा है, ऐसा है
वो तो कह रहे हैं कर्म योगी हैं, आप कह रहे हैं कि
आ, कर्म जोगी तो है, कर्म जोगी का भाषा है कि ठोंक देंगे।
हम्म
एक बात बताइए, मुझे तो लगा जैसे गुंडे कहते हैं कि भाई ठोंक देंगे।
वो ठोक देंगे बाबा भी नाम पड़ा उनका, बुलडोजर बाबा भी नाम है आजकल, नया नाम मिला उनको।
हाँ नहीं, बुलडोजर बाबा तो देखिए गलत तो हो रहा है, गलत ये हो रहा है, आप देखे होंगे कि आजम खां पे पजेब का बकरी चोरी का लगा दिए, सब
हम्म
हम्म हम्म
सौ केस लगा दिए उस पर। अखिलेश कहाँ थे? अखिलेश कहते हैं हम मानल्टी का बहुत बड़े हिमायती हैं। क्या आवाज़ निकली एक बार? इसी में मुख्तार अंसारी का घर, उसके नाथ हित रिश्तेदारों का घर गिरवा दिया। उसी तरह अतीक अहमद का करा, जितने भी थे तो कहाँ से ये ये तो सारे आम।
अच्छा, वो फिर आ, मैं पॉलिटिकल किस्सों पर आ रहा था।
जी जी
वो दो हज़ार सात का भी जिक्र आपने किया जब योगी आदित्यनाथ रोए और पूरा देश ने देखा था।
जी जी
मैं आ, मायावती वाले उस प्रकरण पे आना चाहूँगा जब आपने कहा कि मैंने धोखा दिया मायावती को और मैं इनके बहकावे में आ गया था।
जी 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 जी
क्या हुआ था? मुलायम सिंह यादव ने कैसे बुलाया आपको? फिर आप राजभवन भी गए और आपने इस्तीफा भी दिया और उसके बाद ये सब बातें सामने आई, तो क्या हुआ था उस वक्त?
जी जी मैं तो ये बता दूं आपने, सच्चाई ये है कि वही मैंने नेताजी का फ़ोन, मैं निर्दल लड़ गया फिर विधान परिषद।
हम्म
नेताजी का फ़ोन आया कि जयप्रकाश तुम बैठ जाओ, आपको कहीं न कहीं एडजस्ट कर लेंगे, क्योंकि मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, मैं सच बोलता हूँ।
हम्म
मैं नेताजी का पहला तो मैं उठाया ही नहीं, फिर लोगों ने कहा कि भाई फ़ोन उठाओ, नेताजी का फ़ोन है।
नेताजी का फोन आया। हम्म
तो मैं नेताजी कहे जयप्रकाश एक बार बैठ जाओ, कहीं न कहीं आपको एडजस्ट करूँगा।
हम्म
मैं कहा नहीं नेताजी मुझे लालच मत देना, मैं निर्दल लड़ रहा हूँ, अगर मैं जीत गया तो आपके घर आ जाऊँगा, नहीं अगर जीता तो मैं अपने घर बैठ जाऊँगा, कभी आपके दरवाजे पर नहीं आऊँगा। तो मैं गया भी नहीं। ये तो शिवपाल जी एक अच्छा व्यक्ति है, शिवपाल जी हम उसका भगत हैं उस परिवार में।
शिवपाल जी।
हाँ जी, शिवपाल जी को मैं अगर वो व्यक्ति कह दे कि भाई जान चाहिए तो मैं उसके लिए जान दे दूँ, मैं इतना मानता हूँ मैं।
अच्छा, वो हुआ क्या था, राजभवन में आप गए थे इस्तीफा देने के लिए,
वो ये हुआ था कि भाई भाई ये बगावत ही था, बगावत करके मैं गया। वो भी बगावत इसलिए करा कि जब मायावती जी को पता चला, किसी ने कहा होगा कि भाई ये इनकी ट्यूनिंग मुलायम सिंह यादव से या शिवपाल यादव से बन रही है, तो उसने कई दर्जन केस लगा दिया मेरे ऊपर।
मायावती ने केस लगा दिया।
जी जी जी। तो उस केस के इसमें मैं गया था गवर्नर साहब के यहाँ कि मुझे संरक्षण दिया जाए, भाई मेरे ऊपर गलत केस लगा, मेरे ऊपर एक सोलह सात सोलह का मुकदमा नहीं है और कई दर्जन केस। उन्होंने कहा भी गवर्नर साहब ने कि भाई आप अपने स्वेच्छा से पार्टी छोड़ रहे हैं क्या?
जी।
मैंने कहा नहीं, मेरा उत्पीड़न हो रहा है इसलिए मैं
छोड़ रहा हूँ।
छोड़ रहा हूँ, छोड़ के आ रहा हूँ, इसलिए आपसे रक्षा के लिए आपके पास आया हूँ कि भाई कई दर्जन केस लगा दिया मेरे ऊपर, पुलिस मुझे ढूंढ रही है, इसलिए मैं आपसे मदद के लिए।
हम्म। तो फिर उसके बाद कुछ विधायक आपके साथ टूट के आए थे, अगर मैं सही हूं तो।
जी विधायक आ गए, आठ आए, उसके बाद तो सैंतीस आ गए धीरे धीरे।
हम्म। सैंतीस, और फिर मायावती की सरकार गिर गई।
जी जी जी, मायावती जी का सरकार बन गई, आ, गिर गई। उसके बाद मैं जेल,
मैं मैं बोलूं कि भाई ने जो है वो बहन की सरकार गिरा दी।
हाँ हाँ हाँ, ये भी हो सकता, बिल्कुल अपना भाई बना के ले आई थी। मैंने भाई सच ये बता रहा हूँ कि मैंने भाई धोखा दिया, मेरी आत्मा आज भी अपने ये करती है।
आज भी रोती है आपके हाथ।
हाँ बिल्कुल रोएगी भाई, क्योंकि उस उस पार्टी से मैं जीत के आया था।
ये जी, दो लोगों के बीच में ये बात बोलना कि मैंने धोखा दिया और पूरे देश के सामने ये बात बोलना, मैं बिल्कुल बहुत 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 बड़ी बात,
नहीं नहीं, मैं पूरे देश के सामने कह रहा है, जो धोखा देता है उसको धोखा मिलता है बस।
हाँ, तो ये तभी मैंने कहा कि शुरू में कि
बहुत बहुत बड़ी बात।
हाँ
मैंने सीने में दिल देखा है लोगों के, आप तो खुद दिल के बने हुए हैं।
नहीं, बस वो आपका प्रश्न है, लेकिन नहीं, ये सब बरतने के काबिल नहीं है। मेरी आत्मा रोती है कि इनके लिए मैंने क्या करा।
हम्म।
मैं बता दूं आपने कि मेरे कुछ नहीं, नेती नेता था ही नहीं।
आप नेता कैसे बन गए? इतने तो छल कपट ना आप में, ना छल है ना कपट है, आप सीधी सीधी बात करते हैं।
मैं अब बात भाई, मैं जाके नेतागिरी में पछता रहा हूँ।
आप नेता नेता भी बन गए, आप नेता भी बन गए, मंत्री भी बन गए, और मायावती की सरकार को भी गिरा दिया आपने।
हाँ हाँ, तो बस वही ना, मुझे ऐसा मंत्री पद और ऐसा नहीं, मैं तो इनका वो भी गाड़ी खड़ा करके मैं दिल्ली चला जाता था।
हम्म।
मुझे कोई नहीं इनसे, ना कोई लालच ना कोई, लेकिन आत्मा जरूर ये कर दी कि एक औरत हमारी जेल काटी है, हम जेल काटे हैं, मेरा कुड़की हो गई है, घर का ये सारा सत्यानाश, और इन्होंने एक टिकट तक नहीं दिया।
हम्म।
और ये सब बदमाशी अखिलेश की है, अखिलेश ने करी है, नेताजी ने नहीं मेरे साथ करी, शिवपाल जी ने मेरे साथ नहीं करी, ये मेरे साथ धोखा जीता जिताया।
हम्म।
अभी जोगी हैं।
तो अखिले अखिले मैं थोड़ा काटूंगा आपको सर, अखिलेश के अपने पिता की भी नहीं सुनते आज?
जी जी जी, किसी का मैं कह रहा हूँ, अभी मैं कहा था कि भाई ठीक है, परिवार, मुझे बड़ी खुशी होगी कि परिवार एक हो जाए, लेकिन अब बार बार शिवपाल जी एक अच्छा व्यक्ति होने के नाते कहे कि भाई कलंक हो जाएगा जयप्रकाश।
हाँ जी।
मैंने कहा कि आप ना ये ढुलमुल रवैया पता भी कर लें कि मैंने कहा भाई साहब, मैंने कहा बुरा लगा शिवपाल जी को लगा, मैं कहा हम लोग दिल खोल के आपके साथ हैं और हम नहीं हैं, पूरे प्रदेश के लोग मानते हैं उस व्यक्ति को।
अच्छा, एक बात और, वो दो हज़ार सात का प्रकरण सबकी आंखों और जहन में आज भी है। आज भले ही दो हज़ार बाईस का चुनाव हो रहा है, जब योगी आदित्यनाथ सदन के भीतर रोए थे और भावुक हुए थे, वो प्रकरण के पीछे आपको जोड़कर देखा गया, वो क्या हुआ था वो?
जी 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 नहीं, मैं मैंने कुछ नहीं करा जोगी जी के लिए। जोगी जी की गलत नीतियाँ उस टाइम भी बहुत गलत लोग करते थे।
नहीं, वो एस एस पी वाला प्रकरण क्या था? एस एस पी के साथ कुछ विवाद हुआ था, क्या था?
आ, नहीं, कोई बात नहीं। ये हुआ था महाराज जी को बंद नहीं करना था, सच्चाई ये था कि भाई इनको नोटिस देना था कि हिंदू का हत्या हुई थी, एक माइनॉरिटी के लोग थे, मुस्लिम का हत्या हुई थी, दोनों में ये हुआ कि नोटिस दे दो और महाराज जी को दो दिन मंदिर में रोक दिया जाए, दो दिन ना निकला मठ में दो दिन।
हम्म। मठ में। हम्म।
अब महाराज जी ने वो पर्चा वर्चा फाड़ दिया, क्या करा, मुझे बहुत प्रकरण के इसमें ये तो सब झूठ कहते हैं भाई नेता। लेकिन हाँ, मैंने जब ये देखा कि मैं कहा नहीं नेताजी का, मैं कहा नहीं भाई ये हर महीने बदमाशी हो रही है, हर महीने जब देखो रोड जाम हो जाता है, जब देखो यहाँ हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम, एक भैंस का सींग भी टूट गई जब भी चल दिए वहाँ पर वो करके, तो गलत कर रहे थे।
हम्म।
तो गलत का तो भाई मैं विरोध करता हूँ, कोई भी हो, किसी पार्टी का हो, कोई भी हो, चाहे जोगी जी हो चाहे कोई भी हो।
हम्म। तो आपने कैसे विरोध किया था, क्या किया था आपने?
विरोध कुछ नहीं करा, विरोध यही हुआ कि भाई वो जेल में थे और मैं इनको पर वो दे रहा था, क्या नाम है भाई, लोगों ने विरोध हमारा ये करा कि भाई मंत्री जी के लिए कैसे घूम रहे हैं भाई, वो लगा हुआ है धारा एक सौ चौवालीस में।
हम्म।
तो मैं कहा भाई मैं तो घूम ही नहीं रहा हूँ, मैं तो नेताजी ने कहा कि भाई चेक देना है पाँच लाख रुपए का माइनॉरिटी के लोगों को और पाँच लाख रुपए देना था, श्रीवास्तव था कोई उसको।
हम्म।
तो मैंने कहा मैं घूम नहीं रहा हूँ शहर में, मैं तो खाली उनका वो देने गए थे।
हम्म।
तो कोई वो नहीं, वैसे ही बना लेते हैं सब, मैंने कोई विरोध नहीं। उसके बाद तो वो जेल में चले गए, उसके बाद पार्लियामेंट में रोए, अब उसके बाद छूट के आए, उसके बाद अपना सांसद बने, उसके बाद
हम्म। तो एन एस ए वाली बात भी तो आई थी कुछ।
एन एस ए वाले नहीं, मैंने कहा नेताओं पे एन एस ए नहीं लगना चाहिए, जो भी अधिकारी थे, मैंने कहा जो नेता है उन पर कोई एन एस ए से नहीं लगना चाहिए।
हम्म।
जो आया उसको मैंने कोशिश करा कि नहीं, गलत नहीं, गलत नहीं होना चाहिए। जोगी जी गलत
यानी यानी योगी जी पर एन एस ए ना लगे उसके लिए आपने मना किया।
नहीं, जोगी जी पर नहीं, किसी पर नेता पर नहीं लगना चाहिए। ये तो गवर्नमेंट तो आती जाती रहती है, कल हमारी थी आज इनकी है, कल फिर हमारी आ जाए, तो ऐसा नहीं है। बदले के भावना से तो कोई काम करना ही नहीं चाहिए, बदले की भावना से नहीं, हमने कोई बदले की भावना से नहीं काम करा
तो यो, योगी जी क्या कर रहे हैं, बदले की भावना से काम कर रहे हैं या वो निष्पक्ष कर रहे हैं काम?
भाई। अब ऐसा है,
क्योंकि आप आप पहलवान हो राजनीति के, आपको दिख रहा है आपको।
ऐसा है, नहीं नहीं ऐसा है, देखो मैं अब उनकी क्या अब इसमें ये कर दूँ बड़ाई, और न वो बड़ाई के इसमें है और ना ही बुराई के इसमें।
हम्म।
भाई मेहनती तो है वो व्यक्ति, मेहनत तो कर रहा है।
मेहनती हैं।
मेहनत कर।
हाँ मेहनत तो देखो भाई, मेहनत तो कर
पाँच साल प्रदेश को अगर और मिल जाए तो मेहनत रंग लाएगी।
भाई। अब जनता तो देखो उब चुकी है, जनता तो नहीं देना चाह रही है,
हम्म
हम्म।
लेकिन ये जो गलतियां कर रहे हैं इनकी गलती से ना जनता जरूर उनको आपकी, क्यों काम तो खूब कर रहे हैं, लेकिन उस काम का जनता जो महंगाई के लेके और भी दुनिया भर का क्यों लोग रूठे हुए हैं, नहीं समझ, हमें नहीं पता।
तो मोदी जी कैसे नेता लगते हैं आपको?
अब मोदी जी का तो ऐसा है ना भाई, देखो ये कोई बुराई करे चाहे भलाई करे, मोदी का, मोदी एक बहादुर जैसे चलता, पता चलता है विदेशों में भी भाई कोई काम कर रहा है, तो
हम्म।
हम्म
मोदी जी की तो बुराई नहीं कर सकता मैं, साफ कहना।
अच्छा, आ, एक
इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे मोदी जी ने देश का नाम किया है, ये मानते हैं आप?
जी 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 बिल्कुल। अब लोग कहें झूठा है फलान है, कहने दे जिसको जो कहता है,
हम्म।
हम्म
लेकिन मुझे नहीं मोदी के बारे में कुछ भी। मोदी ने लगा दिया कि भाई कोई प्रधानमंत्री है।
हम्म
अच्छा, वो जो प्रकरण था सरकार बनाने और गिराने वाला, आ, उसमें अमर सिंह का भी कुछ योगदान था क्या?
हाँ जी जी। नहीं, अमर उमर से वो सारा योगदान था शिवपाल जी का।
शिवपाल जी।
अगर शिवपाल यादव
और शिवपाल जी ने जयप्रकाश यादव जी को साथ लेकर ये इस लड़ाई को लड़ा।
लेके आए, जी जी जी, लड़ा, और वो व्यक्ति चाहते तो अखिलेश नहीं बन पाते, नेताजी भी नहीं बन पाते। नेताजी उस टाइम अगर सैंतीस विधायक थे तो शिवपाल जी मुख्यमंत्री बनते, लेकिन शिवपाल जी ने क्या करा कि अपने भाई को बनाए, नेताजी आप बनाए।
हम्म
हम्म।
शिवपाल जैसे देवता आदमी तो कहीं मिल ही नहीं सकता। हम बहुत मानते हैं उस व्यक्ति को। हम ठीक है आप में आके इसकी लड़के की मदद, क्योंकि ये दामाद है हमारा।
आप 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 में हैं आप?
नहीं, मैं किसी में नहीं हूँ, मैं तो लड़का है, दामाद है, इसलिए इसकी मदद के इसमें भाई लड़की है हमारी, तो सांसद जी भाइयों जैसे थे और काफ़ी हम
अच्छा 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 अच्छा, मदद के, हाँ जी।
हम्म।
वो है नहीं सांसद जी, इसलिए मुझे खड़ा होना पड़ा।
हम्म जी
अच्छा, आ, क्योंकि वक्त इजाज़त नहीं दे रहा है और हमारी एक गुजारिश है आपसे कि अगर सोचिए कि मायावती इस वक्त आपको देख रही हैं,
जी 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 जी।
क्या कहेंगे आप मायावती जी को इस वक्त?
नहीं भाई देखिए, सच्चाई तो ये है कि मैं चाहे कोई जीते चाहे कोई हारे, मायावती जैसे भी, मायावती जी जैसे भी कोई गवर्नमेंट नहीं चला पाया है।
तो सोचिए अगर आप आपके सामने देख रही हैं।
अगर उनका ही then तो हमारे जैसे विधायक हुए हैं। उस व्यक्ति की ये है कि जो पिछड़े सीधे वो कहती थी, वो थोड़ा पैदल हट गई, हमारा भी टिकट में कही कि तुम ही ठाकुर पंडित रहोगे, थोड़ा बैकवर्डों को भी आगे आने दो। वो उन्होंने बैकवर्डों को चढ़ा है और इन्होंने मिटाया है, मुलायम सिंह का परिवार मिटाया है और मायावती जी ने आगे बढ़ाया है।
अच्छा अच्छा, कैमरे पे देखकर सच्चाई से दिल से आपने एक्सेप्ट किया है, मायावती से सीधे बात करना चाहते हो आप कि मैं माफ़ी मांगना चाहता हूँ अपने काम?
जी जी जी। नहीं मांग लिया, मुझे तो क्या, मैं मांग रहा हूँ उसको, जहाँ लोग लड़ रहे हैं मैं आ, सोच रहा हूँ कि उनकी मदद करूँ मैं।
हम्म।
नहीं, एक बहन को एक भाई का बहुत सालों बाद एक संदेश,
नहीं नहीं बहुत हमारे कोई शिकवा, भाई हमने गलती करी, हम तो खुद नहीं
मतलब माफ़ी मांगना चाहते हैं।
हाँ माफ़ी मांग लेते हैं, हमें माफ़ी गलती करा हूँ, माफ़ी मांगने में मुझे कोई तकलीफ, कोई गुरेज नहीं है।
हाँ जी। तो अब बहन से भी हम गुजारिश करेंगे कि भाई को
हाँ, नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं बिल्कुल मांग सकता हूँ।
अच्छा, योगी योगी जी से कुछ कहना चाहेंगे? क्या पता वो भी देख लें कि आप छोड़िए जो बात हुई दो हज़ार सात की बात थी, बात खत्म करिए, खत्म।
नहीं, अब जोगी जी से क्या कहना चाहूँगा, जोगी जी ठीक है, वो तो ख़त्म ही है। जोगी जी से हमारा कोई वो नहीं है, जोगी जी से हमारी कोई ना तो मतभेद, ना कोई लेना ना कोई देना।
हम्म।
जोगी जी अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम कर रहे हैं, हमें क्या लेना देना है।
सत्ता में आने के बाद कभी उन्होंने याद किया आपको कि भैया तुमने मुझे सबक सिखाया था?
हम हाँ नहीं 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 नहीं, हमारी नहीं कोई बात हुई नहीं।
जेल के दर्शन पहली बार आपने ही कराए उनको, बाकी जेल सुधार में काम करते रहते हो, अंदर से नहीं देखी थी उन्होंने, अंदर से दिखाने था।
जी जी जी। <laughs> अब देख के आए जब तो देखना चाहिए, हर चीज़ देखना चाहिए।
<laughs> तो हाँ।
हम्म।
हाँ, नहीं नहीं, जोगी जी ने भी देखा है तो अच्छी बात है।
हम्म।
जोगी जी अंदर का सारा हिसाब किताब
कई बार ये बाहर से दिखने में कुछ और होती है, अंदर से कुछ और होती है।
हम्म।
तो आपने अंदर से पहले दिखाई उनको कि भैया इसको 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 सुधारना है।
नहीं, मैंने नहीं दिखाया, उनका कर्म दिखाया जोगी जी का।
<laughs> अच्छा।
मैंने क्या करा, वो कर्म करते थे ऐसे ही।
हम्म।
हाँ, और जो कर्म करता है उसको भुगतना पड़ता है, कोई नहीं भुगते।
चलिए, आपके पास कई पॉलिटिकल किस्से मौजूद थे और हमारी सियासी सफ़र में आपसे मुलाकात हो गई हमारी, और देश की जनता ने भी जान लिया कि जयप्रकाश यादव वो धुरंधर पहलवान सियासत के, जिनके सीने में नहीं बल्कि दिल लेकर घूमते हैं, पूरा पूरा शरीर दिल
जी
और मैं सभी मैं इसमें थोड़ा सा और ऐड ऑन करना चाहूँगा कि थोड़ा सा सभी नेताओं के लिए
है। हाँ।
जी,
मैं बोलना चाहूँगा कि सभी के अंदर अगर इतना दिल हो जाए जयप्रकाश जी जैसा कि अपनी गलतियों की माफ़ी भी मांग लें, और ये बहुत बड़ी बात है, तो शायद हमारे देश का नक्शा कुछ और होगा।
स्वर्ग हो जाए। जी जी जी, हाँ, हो जाए हो जाए, बिल्कुल बिल्कुल हो जाए। मैं बिल्कुल सच आपके सामने रखा हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। हाँ।
मेरी आत्मा इतना रोती है कि इतना बड़ा बेईमान, इतना बड़ा धोखेबाज मैंने नहीं देखा कि मैं इनके लिए क्या करा। औरत जेल, मैं जेल, सारा चीज़ें कर, उसके बाद मेरा तुम डब्बा बदलवा दो, मुझे जीत तो लेने देते कम से कम। मैं जीत रहा था, रिकॉर्ड मतों से जीत रहा था। डी एम को कह के स्पेशल मुझे हराने के लिए, और जिद में तीन बार टिकट काटा और तीन बार नेताजी ने मुझे दिया।
नहीं तो अखिलेश यादव क्यों आपसे इतनी जिद करते थे?
बस हमें नहीं पता था चाचा और भतीजे का इतना मत है।
अच्छा, तो मतलब वो इनको ये था
ये
चाचा भतीजे के मतभेद
कि
लगा कि भाई मैं कभी गया नहीं हूँ, मुझे कोई काम कराना नहीं है, दलाली करनी नहीं है, मैं क्यों मुख्यमंत्री के यहाँ
आप हम्म।
तो उनको ये लगता था कि आप शिवपाल जी के आदमी हैं।
जाऊँगा। जी जी जी, बस इतना ही। और जितने लोग थे शिवपाल जी को सबके हाशिया पे ला दे, मुझे तो क्या ले आएगा, मुझे कोई लेना नहीं है देना नहीं है।
हम्म।
जो नेता है वो तड़प रहे होंगे, मैं तो अपना आराम से नहीं इस लड़के के लिए आ गया हूँ कि बच्चा अपना है, इसलिए मैं इसकी।
मतलब आपका कहना है कि अगर एक नेता, एक विधायक, एक सांसद अगर अपने क्षेत्र में काम करना चाहे तो उसको उसकी विधायक निधि या सांसद निधि बहुत होती है।
बहुत होती है, बहुत होती है। ये तो निधि भी बेच के खा जाते हैं सब, पता नहीं क्या करते हैं।
हम्म।
हमने पता कर लिया हमारे या जोगी जी मुख्यमंत्री हैं, चैलेंज के साथ कह दे कोई भी अधिकारी अगर कह दे कि जयप्रकाश ने हमारे विभाग में भाई क्योंकि पानी पिया गया है, मैंने पानी नहीं पिया किसी अधिकारी, मैंने सिर्फ उनको कहा कि गरीबों गरीब कुछ दे नहीं पाएगा तो दुआ देगा आपके बच्चों को, बस।
हमारे सहयोगी ने आपसे कृषि मंत्री रहते हुए सवाल पूछा था कि बारिश नहीं आ रही, तो आपने ऊपर देखते हुए कहा कि देखिए बादल आ गए हैं।
हाँ भाई आ गए, और क्या, सच्चाई तो यही है भाई। अब अब बहुत ज़्यादा हम झूठ बोल दें कि भाई बारिश नहीं हुई तो भाई कहाँ से मैं बारिश, भाई बादल लग रहा बारिश हो सकती है।
<laughs>
जी।
एक पत्रकार ने कहा भी, बताए थे अभी कि आ, हाँ हर्षवर्धन जी ने कहा कि भाई इतने सेंटीमीटर, मैं कहा भाई पहलवान आदमी यार कहाँ मैं पिछले इसमें कि इतने बारिश सेंटीमीटर हुआ।
हैं,
भाई हमें तो ये बताओ आप कि कोई अधिकारी हमारे भ्रष्ट है तो एक घंटा नहीं रहेगा, खाद बीज नकली मिलती हो बता दो।
भ्रष्ट है। हाँ।
तो हर्षवर्धन जी बहुत ईमानदार व्यक्ति थे और बहुत अच्छे व्यक्ति हैं।
हाँ।
उन्होंने कहा कि नहीं आज के बाद मैं मैं कहा देखो भाई एक तो कान टूटा हुआ पहलवान आदमी, दूसरे मंत्री हूँ, तीसरे यादव हूँ, तो तीनों चीज़ जुड़ा हुआ है भाई, तो मुझे यार सीधे सीधे पूछ लो कि भाई कैसे है, कितने कोई भ्रष्ट अधिकारी कला नहीं, मैं आज के बाद कोई चीज़ तो ठीक है ठीक है।
हाँ। हाँ। सही। तो आपने बहुत पॉलिटिकल किस्से सुना दिए हमें।
जी।
<laughs> चलिए,
<laughs>
तो जयप्रकाश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं मेरे भाई बस बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ सियासत के पहलवान, जिन्होंने अपनी बातें और कई पॉलिटिकल किस्से जो अनसुने किस्से हैं वो सुनाए। क्या कुछ हुआ मायावती के साथ, दिल खोलकर उन्होंने कहा कि हाँ मैं माफी मांगता हूं, मैंने धोखा दिया तो मैंने धोखा खाया भी। और दो हज़ार सात का किस्सा जब योगी आदित्यनाथ सदन के भीतर रोए थे, भावुक हुए थे। तो कई ऐसे पॉलिटिकल किस्से लगातार पूर्वांचल की धरती से हम आप तक पहुंचा रहे हैं और लगातार ग्राउंड जीरो पर हमारी टीम मौजूद है। और गोरखपुर को अब सियासत का केंद्र माना जाता है और वहां से भी हमारी टीम लगातार आप तक पल पल की खबर पहुंचा रही है।